sbi के खाता धारक से दो सौ छत्तीस रुपया क्यों कट रहा है? आखिर कट रहा है तो इसका भी कोई रीज़न होगा। आपके पास एक मैसेज आया होगा कुछ इस तरीके से। आप इस मैसेज को देख करके या तो समझ गए होंगे या फिर नहीं समझे होंगे, जिसके कारण YouTube के अंदर इस रिलेटेड टॉपिक पर वीडियो सर्च किए होंगे कि दो सौ छत्तीस रुपया sbi वाले अकाउंट वाले खाता धारक के खाते से क्यों कट कर रहा है वो ऑटोमेटिक, जबकि कोई ना इन्फॉर्मेशन दिया जाता है ना कोई बताया जाता है कि आपके अकाउंट से इतना रुपया कट लिया जाएगा। अगर आपके पास भी sbi के खाता धारक हैं और आपके पास से भी आपके अकाउंट से भी दो सौ छत्तीस रुपये छू मंतर हो गया है, कट गया है ऑटोमेटिक, तो आप YouTube के अंदर वीडियो देखे होंगे और हमारे वीडियो पे क्लिक किए हैं तो आप हंड्रेड परसेंट सही वीडियो के अंदर आए हैं। आपका जो माइंड में जितने भी कंफ्यूजन है, अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देख लेते हैं, जो भी कंफ्यूजन होगा वो सारे कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा और आपके मन में जितना भी शक शुबा है वो दूर हो जाएगा। तो चलिए हम वीडियो में आपको आगे बताते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल Saoud Ki Tech में नए हो तो नीचे एक लाल बटन होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और घंटे को दबा करके ऑल पे सेलेक्ट कर दें ताकि इससे रिलेटेड वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो गाइस, अगर आपके अकाउंट से भी sbi वालों ने दो सौ छत्तीस रुपया कट लिया है तो क्यों कटा है, इस सवाल का पहले जवाब दे देता हूं। आप जब sbi में अकाउंट ओपन किए थे उस समय कुछ दिन ही के बाद, बारह या पंद्रह दिन के बाद ही आपके बाई पोस्ट के जरिए से आपके पास sbi का कुछ इस तरीके से एटीएम कार्ड आया होगा। बट जब आप sbi में अकाउंट ओपन किए थे तो इस एटीएम कार्ड का चार्ज नहीं कटा था। जब इस अकाउंट के ओपन करने से लेकर के जब तक ये वाला मैसेज आपके पास आया होगा तब तक आपका sbi में खाता खोलने का एक साल कंप्लीट हो गया होगा। तभी आपका एनुअल चार्ज यानी एटीएम का जो एनुअल चार्ज होता है साल में एक ए, साल में एक मर्तबा मेंटेनेंस चार्ज इसको कट कर दिया है। अब ये सवाल कर रहे होंगे कि पहले तो एक सौ सैंतालीस कटता था, यानी एक सौ पच्चीस जीएसटी जोड़ करके एक सौ सैंतालीस, अब एक दो सौ छत्तीस और इतना ज़्यादा क्यों कट रहा है? तो इनका भी जवाब ये है कि sbi वालों ने अपने मेंटेनेंस चार्ज को बढ़ा दिया है। एक सौ सैंतालीस जीएसटी जोड़ करके दो सौ छत्तीस रुपया आपको हर साल अगर आप एटीएम कार्ड यूज करते हैं तो उसका देना पड़ेगा। अब जब sbi वाले काटते हैं तो क्यों काटते हैं? जब आप इसको इशू करवाते हैं, अकाउंट ओपन करते हो समय की चेकबुक भी लेंगे, एटीएम कार्ड भी लेंगे, जब आपके पास आ जाता है, चाहे आप उसको यूज करें या ना करें, आपको एनुअल चार्ज यानी साल में मेंटेनेंस चार्ज पे करना होगा।
या फिर अगर आप इसको ज़्यादा यूज़ करते हैं, एटीएम मशीन में ले जा करके ज़्यादा पैसे विड्रॉल करते हैं, इस एटीएम के कार्ड के ज़रिए से बिल पेमेंट करते हैं या फिर कोई बिजली बिल पेमेंट करते हैं, तो उससे भी ज़्यादा आपको क्या करना होगा, आपके अकाउंट से कट हो जाएगा। वो आपका दो सौ छत्तीस में जोड़ा नहीं जाएगा, वो अलग से आपका कट होगा। अब ये दो सौ छत्तीस रुपया जो आपके पास मैसेज आया है, ये जो आया है, ये मैं आपको कंफ्यूजन को दूर करके बता रहा हूं। ये आपका एटीएम मेंटेनेंस चार्ज और चेकबुक मेंटेनेंस चार्ज कटा है, ना कि आपका कोई गलत पैसा काटा है, ना कि आपका आ, कोई पैसा चुराया है। जबकि वहां पे मैसेज में लिखा हुआ है पेड, पेड मतलब आपका जो डेबिट कार्ड होता है, डेबिट कार्ड कह लीजिए या एटीएम कार्ड कह लीजिए, डेबिट कार्ड को ही एटीएम कार्ड कहते हैं और एटीएम कार्ड को ही डेबिट कार्ड कहते हैं। तो ही डेबिट कार्ड का ही एनुअल चार्ज, मेंटेनेंस चार्ज कटा है। I hope कि आपके माइंड में जितने भी कंफ्यूजन है सारे कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन सजेशन हो कमेंट करके जरूर बताना, मैं हर एक कमेंट को पढ़ता हूं, उसकी रिप्लाई देने की कोशिश करता हूं। धन्यवाद।